अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी से कितना इंस्टाग्राम अकाउंट बन चुका है, अभी कितना इंस्टाग्राम अकाउंट अवेलेबल है या फिर कौन कौन सा इंस्टाग्राम अकाउंट चल रहा है, तो इस वीडियो में आपको यही चीज़ बताने वाला हूं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं Techh nine official YouTube channel. Video को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। तो इसके लिए सबसे पहले चलेंगे अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे। यहाँ पे आने के बाद अगर कोई भी आईडी आपने लॉगिन की है तो उसे लॉग आउट कर दे या फिर नीचे आपको ऐड अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको स्विच अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा जिस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद आप नीचे गेट हेल्प लॉगिन का ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे इस पेज पे जहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। इस बॉक्स में जो भी होगा उसको यहाँ से आपको रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद नीचे आप नेक्स्ट का बटन देख सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही आप आ जाएंगे इस पेज पे जहाँ पे आपको एक लॉगिन कोड दिया जाएगा। ये कोड आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा जहाँ से आपको वेरीफाई करना है या फिर ये खुद वेरीफाई कर लेगा। अब जैसे ही वेरीफाई हो जाता है उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके इस मोबाइल नंबर से जितना भी इंस्टाग्राम अकाउंट क्रिएट हो चुका है अभी तक, वो सभी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑलरेडी लॉगिन के नीचे आप मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट देख सकते हैं जो मैं यूज़ करता हूँ, techh nine official. And इसके अलावा ऊपर आप तीन अकाउंट और देख सकते हैं जो मैंने इस मोबाइल नंबर से बनाया है। एंड मैं आपको सच बता रहा हूँ, इसके बारे में मुझे भी पता नहीं था, मतलब याद नहीं था। ये अकाउंट उस टाइम का है जब मैं यूट्यूब पे नया नया था, उस टाइम में मैंने शायद इसे क्रिएट किया था। लेकिन यहाँ पे जितने भी अकाउंट्स आपके इस मोबाइल नंबर से बने होंगे वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरह से आप सिंपली पता कर सकते हैं कि आपके किसी भी मोबाइल नंबर से कोई अकाउंट क्रिएट है या फिर नहीं। अगर क्रिएट है तो कितना अकाउंट बना हुआ है यहाँ से आपको पता चल जाएगा। ये तो हो गया मोबाइल नंबर से। अब ईमेल आईडी से अगर आपको पता करना है तो कैसे करेंगे, उसके लिए यहाँ पे बैक हो जाएंगे एंड इसी पेज पे आएंगे जहाँ पे हमने मोबाइल नंबर फिल किया था। अब यहाँ पे आने के बाद क्या है, आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे फिल करना है। एंड इसके अलावा एक और तरीका बताऊंगा जिससे आप ईमेल आईडी का पता लगा सकते हैं। वो तरीका इससे भी बेस्ट है, उससे आप एक्चुअल डाटा पता कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी फिल करना है। अब जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ईमेल आईडी फिल कर दिया। नीचे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही हम आ जाते हैं नेक्स्ट पेज पे जहाँ पे हमको लॉगिन कोड वगैरह दिया जाएगा या फिर डायरेक्ट अकाउंट बता दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डायरेक्ट लॉगिन हो चुके हैं हम अपने अकाउंट पे। ये काफ़ी पुराना अकाउंट है तो इस ईमेल आईडी से केवल और केवल एक ही अकाउंट क्रिएट है, इस वजह से यहाँ पे इन्होंने डायरेक्टली लॉगिन कर दिया है। अगर आपके ईमेल आईडी से ज़्यादा अकाउंट क्रिएट होगा तो आपको जैसे मोबाइल नंबर से दिखा था उसी तरह ईमेल आईडी को डालने के बाद भी आपको वो सारा अकाउंट दिख जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका जिससे आप एक्चुअल डाटा पता कर सकते हैं कि आपकी ईमेल आईडी से कितना अकाउंट क्रिएट हो चुका है। उसके लिए जाएंगे फ़ोन की सेटिंग में।
सेटिंग में जाने के बाद नीचे की तरफ आपको आना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गूगल का, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपका ईमेल आईडी होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं techh9official, ये मेरा ईमेल आईडी है जिससे मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। अगर आपको यहाँ पे आपका ईमेल आईडी नहीं मिलता है तो उसके बाद क्या करना है, नीचे आपको अकाउंट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। जो भी ईमेल आईडी आपको चाहिए उसको पहले लॉगिन कर लेंगे। तो क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे आएंगे गूगल पे एंड यहाँ पे मैनेज your Google account का ऑप्शन आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको इस पेज को स्लाइड करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सिक्योरिटी, इस पर क्लिक करेंगे। अब नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पासवर्ड मैनेजर। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे पासवर्ड मैनेजर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स मिल जाएगा जिसमें आपको इंस्टाग्राम सर्च करना है। जैसे आप इंस्टाग्राम डालते हैं यहाँ पे आपको नीचे इंस्टाग्राम डॉट कॉम मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे एंड अपना फिंगरप्रिंट वगैरह जो भी होगा वो दे देंगे। जैसे आप फिंगरप्रिंट दे देते हैं उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके इस ईमेल आईडी से केवल और केवल एक इंस्टाग्राम अकाउंट क्रिएट हुआ है। जैसे कि मैंने आपको दिखाया भी, मेरा एक ही अकाउंट था इसीलिए डायरेक्टली लॉगिन हो चुका था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा एक ही अकाउंट लॉगिन है एंड क्रिएट भी एक ही हुआ है जो कि है techh9official। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि आपके मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी से कौन कौन सा इंस्टाग्राम अकाउंट चल रहा है या फिर कितना इंस्टाग्राम अकाउंट अभी तक क्रिएट हो चुका है। तो I hope आपने इस चीज़ को समझा होगा एंड आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से पता करते हैं कि आपकी ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर से कितना इंस्टाग्राम अकाउंट क्रिएट हो चुका है। आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देना है ताकि आने वाले इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको अपलोड होते ही मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।